हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्वर्जन पर। तो सबसे पहले बात करते हैं conversion of Fischer projection into flying wedge. अब Fischer projection और flying wedgeProjection क्या होता है, मैं इससे पहले वाली वीडियो में बता चुका हूँ। इससे पहले मतलब जब आर एस नॉमेनक्लेचर की पहली वीडियो है, पार्ट फाइव या सिक्स होगी, देख लेना आप, वो वीडियो देख लेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि फिशर क्या होता है और फ्लाइंग क्या होता है, उसमें मैंने बताया है। तो इस वीडियो में हम कन्वर्जन की बात करने वाले हैं कि हम फिशर को फ्लाइंग में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो इस तरह का जो हमें दिखता है प्रोजेक्शन, इसे हम कहते हैं Fischer projection. अब ये Fischer projection है, तो अब हमें इसे कन्वर्ट करना है flying wedge में। तो कैसे करते हैं उसी को हमें देखना है। तो चलिए देखते हैं, पहले इसको देखते हैं। इसके लिए ये हमारा Fischer projection है। हम इसको ऐसा एज्यूम करते हैं कि हम इसको इस साइड से देख रहे हैं। चलिए इसको अगर हम इस साइड से देखेंगे तो एच हमारी साइड होगा, यानी एच को हम देख रहे हैं और ओ एच हमसे दूर की साइड है, यानी ये टूवर्ड्स the वीवर और ये अवे फ्रॉम the वीवर और ये दोनों बॉन्ड प्लेन पर। तो फिशर पहले हम फ्लाइंग वेज वाला प्रोजेक्शन बना ले, फ्लाइंग वाला कैसा होता है, फिर उसके बाद हम उस पर ये होता है हमारा flying wedgeProjection, जिसे हम कहते हैं वेज डैश प्रोजेक्शन भी कहते हैं। तो एच हमारा टूवर्ड्स the वीवर है, यानी वीवर की साइड वाला है, और इसमें ये वाला जो होता है वेज वाला बॉन्ड, ये वाला भी होता है टूवर्ड्स the वीवर। तो यहाँ पर जो एच है ये भी टूवर्ड्स the वीवर और ये वाला भी टूवर्ड्स the वीवर, तो ये एच हमारा यहाँ पर आ जाएगा। और ये ओ एच अगर हम इसको इधर से देखेंगे तो ये हमसे दूर की साइड है, ये हमें नहीं दिखेगा, तो यह हो जाएगा हमारा अवे फ्रॉम the वीवर। तो अवे फ्रॉम the वीवर जो होता है वो ये वाला होता है, और यहाँ पर लिखेंगे हम ओ एच। जैसे कि अगर ये, ये बॉन्ड होता है टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल में जब दो बॉन्ड प्लेन पर और ये वाला इस साइड है और ये वाला पीछे की साइड है, ये वाला हमें दिखेगा और ये ओ एच नहीं दिखेगा। अब बचा है दो बॉन्ड, अब ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड दो बचा हुआ है, ये ऊपर की side C H two O H है, तो इसे हम ऊपर की side C H two O H लिख देंगे। और एक बॉन्ड बचा और इधर एच बचा है, तो हम एक बॉन्ड बचा है उधर सी एच थ्री बचा है, तो हम सी एच थ्री इधर लिख देंगे। इसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ इस तरह से। जैसे कि ये वाला प्रोजेक्शन जो है वो कुछ इस तरह का है, जैसे जैसे कि ये ये टेट्राहेड्रली अरेंज होता है, ठीक है। ये ऊपर वाला C H two O H है और ये एच जो है वो इधर के, ये ये मेरा ये एच जो एबव द प्लेन है, ये, ये हम कहते हैं वेज वाले बॉन्ड पर है, तो एच इधर है। और ये जो ओ एच है ये पीछे की साइड जो है वो ओ एच है। अगर मैं इसको इस साइड से देखूंगा तो ये ओ एच पीछे की साइड है, मुझे नहीं दिखेगा। और ये सी एच थ्री ये वाला बॉन्ड है। ये थ्री डायमेंशनल होता है, इसलिए इसे समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो ये जो आपकी साइड है, जैसे कि ये एच अगर ये मेरी साइड है तो ये ओ एच इससे दूर की साइड है, यानी कि ये मुझे दिख रहा है तो ये नहीं दिखेगा। ये होता है टूवर्ड्स दी वीवर, ये होता है अवे फ्रॉम दी वीवर। और दो बॉन्ड प्लेन पर है, जो ऊपर होगा हम उसे ऊपर बनाएंगे और जो एक बॉन्ड बचेगा उस पर हम उसको लगा देंगे। अब हम देखते हैं दूसरा वाला। अब यहाँ पर दो कार्बन है, तो पहले कार्बन के लिए हम पहले यहाँ पर बना लें। ये हमारा पहला कार्बन और ये दूसरा कार्बन। अब इसको भी हम फ्लाइंग में पहले बना लें, जैसे हम वहाँ पर बनाए थे। तो एक बाण तो होगा हमारा वेज, दूसरा होगा डैश पर, और एक बांड और बचता है तो एक बांड ये होगा हमारा प्लेन पर। उसी तरह से यहाँ पर भी होगा, ये वाला बांड होगा प्लेन पर और ये वाला डैश से नीचे की साइड, और एक बांड होगा हमारा सॉलिड लाइन से, जिसे हम कहते हैं वेज। तो ये दोनों बांड हमारे जो हैं, एक बांड ये, एक कार्बन वाला ये, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, इसे बांड बन गए। अब हम देखेंगे कि हम इसको इस साइड से देख रहे हैं। जब हम इसको इस साइड से देखते हैं तो ओ एच और एच एबव द प्लेन है, यानी कि ये टूवर्ड्स दी वीवर है। तो इस कार्बन से लगा हुआ ओ एच ऊपर की साइड यहाँ पर आएगा और इसे पीछे की साइड है एच, तो एच इस वाले पर जाएगा। अब बचा क्या है, सी ओ ओ एच, तो सी ओ ओ एच हमारा आ जाएगा प्लेन वाले पर। ये प्लेन पर, ये वाला बाण जो है वो एक प्लेन पर है और ये वाला ऊपर की साइड है और ये है पीछे की साइड है। अब इसी तरह से इस कार्बन में होगा, ये हम इसको देख रहे हैं यानी कि हमारी साइड है, ऊपर की साइड है, तो यह आएगा हमारा यहाँ पर, और ये इससे पीछे की साइड है तो ओ एच हमारा यहाँ पर, और ये नीचे की साइड है यानी कि ये प्लेन वाले पर है, तो एक बाण हमारा यहाँ पर बचेगा, तो सी एच टू ओ एच हमारा यहाँ पर आ जाएगा। तो अब आप इसको इस तरह से भी कर सकते हो कि जो लेफ्ट साइड में है उसको आप एबव द प्लेन कर दें, और जो राइट साइड में है उसको बिलो द प्लेन, और जो बचेगा उसको हमारा एक एक बांड बचेगा हम उस पर उस पर लगा देंगे। तो इस तरह से हमारा हो जाएगा फ्ला फिशर से फ्लाइंग में कन्वर्ट। अब हम देखते हैं तीसरा भी हम वैसे ही कर लेते हैं जैसे हमने इसको किया है। इसमें भी दो कार्बन है यहाँ पर, तो दो कार्बन सबसे पहले जैसे हमने यहाँ पर बनाया वैसे बना लेते हैं, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये। अब इससे लगे हुए हमारे पास तीन बांड जो होते हैं flying wedge में उस तरह से बनाते हैं। एक बांड ये रहा हमारा, दूसरा ये, तीसरा ये।
और यहाँ पर भी नीचे वाले पर भी वैसे बना लेंगे ये वाला, और एक बॉन्ड यहाँ पर। अब देखिए इसको आप इस साइड से देख रहे हैं, या फिर कहें ये दोनों लेफ्ट साइड में, ये दोनों ऊपर की साइड ले जाएं, ये ओ एच यहाँ पर और ये एच ऊपर की साइड यहाँ पर, और ये दोनों नीचे की साइड, यानी यहाँ से हम देखेंगे तो इसको हमें ये वाला हमें दिखेगा और ये वाला हमारे पीछे होगा। तो एच इधर और इसमें सी एच थ्री नीचे और दो बॉन्ड प्लेन पर, ये वाला ऊपर वाले में सी एच थ्री प्लेन पर और ये वाले पे ओ एच। तो ये इस तरह से हम कन्वर्ट कर सकते हैं फिशर को फ्लाइंग में। ये तो हमारा फिशर, ये हो गया हमारा फ्लाइंग। हम्म, अब हम इसको क्या रिवर्स कर सकते हैं, जैसे कि हमारा फिशर से हमने बनाया फ्लाइंग। अब यहाँ पर आपकी दूसरी हेडिंग हो जाएगी फ्लाइंग से फिशर, कन्वर्जन ऑफ, यहाँ पर लिखेंगे flying wedge projection, flying wedge into fischer projection. अब हम इसको क्या रिवर्स कर सकते हैं, चलिए मैं इसको आगे लिखता हूँ। अब समझिए कि ये एग्जाम्पल आपका नहीं है, अब ये दिया गया है फ्लाइंग में, अब इसको कन्वर्ट करना है आपको फिशर में, इधर का भूल जाइए। तो सबसे पहले हम फिशर में जिस तरह का हमारा बॉन्ड होता है आप उसको यहाँ पर सीधे उस तरह से ड्रॉ कर लें। इस तरह से होता है हमारा फिशर। अब ये वाला जो होता है हमारा लेफ्ट है, ये वर्टिकल लाइन के जो लेफ्ट में होता है, ये वाला हमारा इधर से हम देख रहे हैं, ठीक है, यानी कि हम देख रहे हैं इधर से हम देख रहे थे, यहाँ पर जब देखेंगे तो यहाँ से हम देख रहे थे, तो यहाँ से जो देखेंगे ये हमारा टूवर्ड the viewer, यानी कि जो एबव द प्लेन है वो यहाँ पर आएगा, यानी कि जो हमारा ये एबव द प्लेन है वो यहाँ पर आएगा, और जो बिलो द प्लेन है ये ओ एच, तो ये हमारा एबव द प्लेन है तो इससे बिलो द प्लेन वाला यहाँ पर आएगा, और दो बॉन्ड प्लेन पर है उसको हम प्लेन पर बनाएंगे। देखिए ये ऊपर की side C H two O H है तो हम इसको ऊपर की side C H two O H लगाएंगे, और एक बॉन्ड और बचा और यहाँ पर बचा है सी एच थ्री, तो यहाँ पर हम सी एच थ्री इस पर लगा देंगे, बस हो गया। उसी तरह से हम इसको भी कर सकते हैं। अब ये देखिए इधर, इधर भूल जाइए, इधर देखेंगे हमें अब ये दिया है फ्लाइंग, इसको हमें कन्वर्ट करना है फिशर में, तो यहाँ देखेंगे एक कार्बन, यहाँ देखेंगे दो कार्बन, दो कार्बन है तो ये एक कार्बन के लिए फिशर फ्लाइंग मतलब फिशर वाला था। अब दो कार्बन के लिए आप सीधे एक बार एक लाइन ऐसे खींचेंगे, फिर एक लाइन ऐसे, एक लाइन ऐसे, तो यहाँ से ये, ये एक कार्बन और ये दो कार्बन हो जाएगा हमारा। अब इसको किस तरह से अरेंज करना है आपको, ये जो एबव द प्लेन है और यहाँ पर एक एबव दी प्लेन है। तो इधर से आप इसको देख रहे हैं, आपको ऐसा करना है कि आप इधर से इधर देख रहे हैं, तो यहाँ से जब आप देखेंगे, जब आप देखेंगे तो ये ऊपर वाला जो है वो लेफ्ट साइड में आएगा यहाँ पर, यानी कि ये टुवर्ड्स दी वीवर है और इसमें ये वाले बॉन्ड होता है टुवर्ड्स दी वीवर। तो ओ एच हमारा टुवर्ड्स दी वीवर है, तो यहाँ पर टुवर्ड्स दी वीवर वाला बॉन्ड ये है, तो हम इसको यहाँ पर दिखाएंगे और यहाँ पर हो जाएगा एच, और ये हमारा अवे फ्रॉम दी वीवर है, इधर हो जाएगा एच और इधर हो जाएगा ओ एच, और दो बॉन्ड प्लेन पर। ये देखिए हमारा वेज है और ये डैश है, तो ये ऊपर नीचे है, और ये वाला बॉन्ड जो है ना तो वेज है ना, ना तो वेज है ना तो डॉटेड है, इस तरह से इसका मतलब ये एक प्लेन पर है, तो इसको हम लिखेंगे सी ओ एच यहाँ पर आएगा। अब दूसरा, अब यहाँ पर एक प्लेन पर C H two O H यहाँ पर बचा था, इसको भी आप यहाँ पर बना लीजिए, ये हो गया हमारा। अब इसके बाद यहाँ से आप बना सकते हैं इसको, इसको भी। अब यहाँ से देखेंगे आपके पास दो कार्बन, तो दो कार्बन के लिए आप सीधे सीधे ऐसे लाइन खींचेंगे, और जो आपके पास इसमें भी आप सपोज करेंगे कि आप इधर से देख रहे हैं। अब जब भी कन्वर्ट करेंगे आपको लो, आपको यही सपोज करना है कि आप इसको इधर से देख रहे हैं, और जब आपको इधर से देखेंगे जो आपको ऊपर वाला बॉन्ड है ये सॉलिड वाली लाइन है, उसको आप लेफ्ट साइड बनाएंगे ओ एच, और इधर आएगा एच, और बिलो दी प्लेन वाले का इसके सामने इधर आएगा सी एच थ्री, इधर वाले पे आएगा एच, और इधर सी एच थ्री, और इधर क्या आएगा ओ एच। इस तरह से आप flying fischer से फ्लाइंग, फ्लाइंग से फिशर कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं फिशर से saw horse projection, फिर उसके बाद देखेंगे न्यूमैन प्रोजेक्शन। तो फिलहाल देखते हैं पहले सॉ हॉर्स वाला। तो अब देखते हैं कि फिशर को सॉ हॉर्स में कैसे कन्वर्ट करना है। तो मैंने एग्जांपल लिखे हैं यहाँ पर। तो फिशर को सॉ हॉर्स में कैसे कन्वर्ट करना है इसके लिए अब हम बात करते हैं। अब फिशर को सॉ हॉर्स में कन्वर्ट करने के लिए अब देखेंगे आप इस, इस एग्जाम्पल को। तो अब इस एग्जाम्पल में ये वाला कार्बन जो है और ये वाला कार्बन जो है, इस कार्बन को हमारा ये वाला कार्बन जो है वो हमारा होगा, इसे हम कहते हैं फर्स्ट कार्बन, और ये वाला हमारा होता है सेकंड कार्बन। तो अब हम इसको इसमें कन्वर्ट करने के लिए सिंपल सा हम इस तरह का एक सिंबल बनाते हैं, एक ऐसे, ये होगा हमारा फर्स्ट कार्बन के लिए, और दूसरा सेकंड कार्बन के लिए भी ऐसे ही हम इस तरह से दो वाई जैसा हम दिखने वाला इस तरह से बनाएंगे। अगर हमें फिशर से सॉ हॉर्स में कन्वर्ट करना है तो यह वाला होगा हमारा फर्स्ट कार्बन और ये वाला होगा हमारा सेकंड वाला कार्बन, यानी कि ये फर्स्ट वाला कार्बन ये वाला इस तरह से, और ये सेकंड वाला कार्बन के लिए हम इस तरह से बनाएंगे। अब क्या करेंगे, अब इस फर्स्ट वाले कार्बन से राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच, तो हम यहाँ पर लिखेंगे राइट साइड में, इससे ये राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच, और ये अब एक बांड और बचा, अब ये नीचे की side C C two H five है, एक बांड यही बचा, यहाँ पर हम लिखेंगे सी टू एच फाइव। अब सेकंड वाले कार्बन देखेंगे, राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच, तो इसके राइट साइड में इधर ओ एच, लेफ्ट साइड में एच। अब इसमें एक बांड बचा हुआ है और इस पर एक बांड पे और क्या बचा हुआ है, सी एच थ्री, ये ऊपर की साइड है लेकिन इसमें हम नीचे की साइड लिखेंगे क्योंकि इसमें सिर्फ एक बांड इधर बचा हुआ है और इस पर सी एच थ्री सिर्फ बचा हुआ है, तो सी एच थ्री हम यहाँ पर लिख देंगे। बस इसमें यही एक ध्यान रखने वाली चीज़ है। ये हम इस तरह से बनाएंगे तो ये ऐसे बैठ जाएगा और जब इसको हम यहाँ पर ऐसे करेंगे तो ओ एच एच लेफ्ट साइड में और ये सी एच थ्री जो ऊपर वाला है वो इसमें नीचे की साइड आता है। बस इस तरह से कर लिया, हमारा हो गया Fischer projection. अब इस, इस फर्स्ट कार्बन को ये सेकंड कार्बन पर हम मिला देंगे, इस तरह से हम इसको इस तरह से इससे मिला देंगे। फिर इसके बाद मिलाने के बाद यहाँ पर क्या बनेगा आपका, ये इस तरह से अब आप दिखा सकते हैं इसको इस तरह से, ये वाला अपना पहला वाला और ये दूसरा वाला, और इससे आपने जो एक बांड बनाया वो इस तरह से। अब राइट साइड में क्या है, लेफ्ट साइड में क्या है, आप लिख दें यहाँ पर, यहाँ पर ओ एच, यहाँ पर एच, नीचे की साइड सी एच थ्री और इसमें ओ एच है और H C two H five, C two H five. ये हो गया आपका sawhorse projection. Sawhorse projection आपको कुछ इस तरह से दिखता है, इसे हम कहते हैं sawhorse projection. अब ये साहर्स में ये वाला बाण ऐसे ऐसे वाई और ये वाला ऐसे ऐसे वाई, यानी कि दोनों सेम तरह से है। अब ये कैसे होता है एक्चुअल में, एक्चुअल में ये वाला एक प्लेन पर ऐसे ही रहेगा। अब ये जो बांड है वो आपका बांड इस तरह से ऊपर की साइड आएगा और ये सी एच थ्री और ये जो तीन बांड इस तरह से है वो इसके बिल्कुल इस तरह से ऐसे होंगे। इसको थोड़ा सा आप इस तरह से समझेंगे, जैसे कि ये वाला हमारा ये वाला हो गया, ये वाला जो हमारा ऐसे, ये ऐसे है। अब दूसरा वाला बांड, ये वाला बांड जो है वो इस तरह से है। अब ये वाला जो है वो ऊपर से फिर से ऐसे ही आगे है, यानी कि जब आगे वाला आप देखेंगे तो ये पीछे वाला आपको नहीं दिखेगा। यहाँ पर दिखा नहीं पाऊंगा मैं, कुछ इस तरह से भी ऐसे ही आगे आगे की तरफ होते हैं। जैसे कि इस तरह से अगर हमारा ये है आगे वाला, पीछे वाला भी इस तरह से इसके पीछे होगा, जिसे हम कहते हैं इक्लिप्स कन्फर्मेशन। तो इसे हम कहते हैं इक्लिप्स कन्फर्मेशन।
और अगर हम इसको थोड़ा सा रोटेट कर दें ना, जैसे कि इसमें होता है 120 डिग्री का एंगल, क्योंकि हमारे पास ये जो ट्राई ट्राई एंगल है ना, ये ट्राइगोनल प्लेनर होता है हमारा ये स्ट्रक्चर, इसमें होता है 120 का एंगल। तो अगर हम ये 120 में अगर हम 60 डिग्री इसको रोटेट करें, ये कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड से हम इसको रोटेट करेंगे 60 डिग्री, तो यह जो वो यहाँ पर आएगा 60 डिग्री 120 के बीच का हाफ डिस्टेंस है, 60 डिग्री यहाँ पर होगा। तो 60 डिग्री एच यहाँ पर और ओ एच सिक्सटी डिग्री यहाँ पर और ये सी एच थ्री यहाँ पर आए, 60 डिग्री इसका यहाँ बीच में यहाँ पर आएगा। तो सिक्सटी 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 हम तीन बार 60 करके इसको 180 डिग्री रोटेट अगर कर दें, क्योंकि इसमें 60 समझना थोड़ा मुश्किल है, तो इसमें हम करते हैं 180। इससे इसके बाद जब हम करेंगे न्यूमन प्रोजेक्शन, उसमें हम रोटेट करेंगे 60। जैसे कि हमारा यह वाला प्रोजेक्शन पहला वाला जो है वो ऐसे ही रहेगा, और ये वाला जो है हम इसको 180 रोटेट कर रहे हैं। 180 का मतलब है जैसे कि अगर मेरे पास ये है, ये है, ये कैप वाला पोर्शन इसके इस साइड है, अगर मैं इसको 180 रोटेट करा दूं तो इसको 180 रोटेट कराने के बाद ये इसके अपोजिट साइड में आएगा। तो इसको भी हमें वैसे ही करना है। अगर मैं इसको 180 रोटेट करा रहा हूँ तो ये इसका अपोजिट यहाँ पर आएगा, इसका अपोजिट यहाँ पर और इसका अपोजिट यहाँ पर। तो आपको बांड कुछ यहाँ पर कुछ इस तरह से बनाना है। तो ये यहाँ पर और ये वाला यहाँ पर और ये यहाँ पर। इसको पहले आप दिखा दें क्या है, यहाँ पर ओ एच, यहाँ पर एच, यहाँ पर सी टू एच फाइव। अब देखें ये सी एच थ्री रोटेट होकर यहाँ पर गया तो सी एच थ्री यहाँ पर आ गया, इसका वन एट्टी और इसका वन एट्टी ये ओ एच यहाँ पर आ गया और ये एच पीछे की साइड यहाँ पर आ गया। ये था हमारा एक्लिप्स्ड और ये हो जाएगा हमारा स्टेगर्ड, इसे हम कहते हैं स्टेगर्ड कन्फर्मेशन। स्टेगर्ड कन्फर्मेशन कैसे होता है, वो कुछ इसके बीच में जो एंगल होता है वो 60 डिग्री का इसमें फ़र्क होता है। जैसे कि हमारा ये है, अब जब दूसरा वाला बांड है, पहले तो इसके बराबर में होता था ना, जैसे कि हमारा था, इसके बाद वाला जो था यहाँ पर एक बांड होने के बाद ये इसके पीछे होता था, लेकिन अब जो दूसरा वाला यहाँ पर स्टेगर्ड वाला है तो इसके पीछे वाला जो बांड है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखेगा। तो इसे हम कहते हैं स्टेगर्ड कन्फर्मेशन। ये थ्री डी में थोड़ा सा अज्यूम करेंगे तो समझ में आएगा आपको। तो ये हो गया हमारा इक्लिप्स्ड वाला, ये हो गया स्टेगर्ड वाला इन सॉहॉर्स में। अब बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। इसमें भी हमारा फर्स्ट कार्बन और ये वाला सेकंड कार्बन, ये वाला फर्स्ट और ये वाला सेकंड। फर्स्ट सेकंड के लिए सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, दो वाई इस तरह का, इस तरह से दो वाई बनाएंगे, ओ आर राइट में, एच लेफ्ट में, ओ आर राइट में, एच लेफ्ट में, और बचेगा एक बार एक सी एच टू ओ एच यहाँ पर बचा है, तो C H two O H हम यहाँ पर लिखेंगे। ये हमारा पहला और ये दूसरा। अब इस पर C H three H, C H three right में और एच लेफ्ट में, अब बचेगा सी एच ओ, तो सी एच ओ आएगा हमारे यहाँ पर। इसको आप क्या करेंगे, यहाँ से मिला देंगे तो आपका बन जाएगा यहाँ से ये सहार्स प्रोजेक्शन। यहाँ पर आप जो है वहाँ पर लिख दें ओ आर, इधर एच, इधर C H two O H, इधर सी एच थ्री, इधर एच, इधर सी एच ओ। ये आपका है इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन में, इक्लिप्स्ड वाले में। इसको आप 180 डिग्री रोटेट करके, आप 60 भी रोटेट करके इसको स्टेगर्ड बना सकते हैं। 60 में क्या होगा, ये एच यहाँ पर आएगा, ये सी एच थ्री यहाँ पर आएगा और ये सी एच ओ यहाँ पर आएगा। 60 इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है दिखाने में, तो मैं वन, वन एट्टी कर रहा हूँ। अगर मैं 60 60 दो बार करूँगा, एक बार ये यहाँ पर आएगा तो दोबारा ये फिर यहाँ पर आ जाएगा, तो इसे फिर से वो इक्लिप्स्ड हो जाएगा। इसलिए तीन बार करना पड़ रहा है ताकि वो फिर से स्टेगर्ड में आए। ऊपर मैंने बताया कैसे रोटेशन होगा, इसलिए मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ। बस ये वाला बॉन्ड फिक्स रहेगा, ये वाला जो हमारा फिक्स रहेगा, ये वाला रोटेट हो जाएगा, रोटेट होकर सी एच ओ ऊपर, और ये अपने अपोजिट साइड सी एच थ्री इधर, और ये अपने अपोजिट सी एच एच इधर, ये हो जाएगा हमारा स्टेगर्ड। तो इसे हम कहते हैं सहार्स प्रोजेक्शन, इसे हम कहते हैं Fischer projection, इसे कहते हैं सहार्स प्रोजेक्शन। और फिशर को हमने सहार्स में कैसे कन्वर्ट करना है ये देख लिया। अब बात करते हैं सहार्स से फिशर क्या बना सकते हैं। यहाँ पर आपकी दूसरी हेडिंग हो जाएगी conversion of sawhorse into Fischer projection. तो अब हम देखते हैं उसको, उसमें कुछ नहीं करना है। सबसे पहले अगर आपको इस तरह का सहार्स प्रोजेक्शन कुछ इस तरह का दिया हो, अगर स्टेगर्ड दिया है तो आप उसको पहले इक्लिप्स्ड बना लेंगे इस तरह से। मैं वापस कर रहा हूँ बस। आप स्टेगर से भी सीधे आ, फिशर बना सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी दिक्कत आएगी, लेकिन आप इसको इक्लिप्स्ड बनाकर करेंगे तो कुछ नहीं होगा। जैसे कि हमारा स्टेगर्ड फॉर्म में दिया है तो इसको हम वापस से 180 डिग्री रोटेट कर देंगे।
इसको हमने वापस 180 डिग्री रोटेट कर दिया, या इस वाले बांड को हम वापस 180 करेंगे तो ये बन जाएगा। 180 मतलब ये सी एच थ्री अपोजिट अपनी इस साइड आएगा, एच इस साइड आएगा, ओ एच इस साइड जाएगा, ये हमारा हो जाएगा। अब मैं बात कर रहा हूँ सहर्ष से फिशर कैसे बनाना है। अगर हमारा अब ये दिया है तो, तो अब हम उससे बढ़ रहे हैं, इसको हम वापस से 180 करेंगे तो हम आ जाएंगे इक्लिप्स्ड में। कुछ इस तरह का हमारा प्रोजेक्शन होगा, हमारा रोटेशन अभी यहाँ पर होगा, अभी ये रोटेशन नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। अब ये हमारा इक्लिप्स कन्फर्मेशन हो गया। अब इसके लिए अब हम इन दोनों के बीच का बांड ये वाला जो है उसको हटा देंगे। जैसे कि यहाँ पर जो बन रहा था उसको हमने हटा दिया, तो ये दोनों वाई इस तरह से हो जाएंगे। अब इन वाई पर राइट साइड में ओ एच है, लेफ्ट साइड में एच, नीचे की साइड सी टू एच फाइव, और यहाँ पर राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच और नीचे की साइड सी एच थ्री, जैसे कि यहाँ पर था वैसे यहाँ पर। अब हम फिशर में क्या करेंगे, जैसे कि अगर मैं यहाँ से इसको हटा दूँ इन सबको, तो आपको तो पता है ये फर्स्ट कार्बन है सेकंड कार्बन। आप फिशर में कम पहले ऐसे दो बाण बना लेंगे, इस तरह के दो कार्बन वाले इस तरह से दो बना लेंगे। फिर उसके बाद ये वाला हमारा फर्स्ट कार्बन, ये फर्स्ट कार्बन हो जाएगा। राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच, राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच, नीचे की side C two H five है, वही आएगा। फिर ये राइट साइड में ओ एच, लेफ्ट साइड में एच, और एक बाण बचा ये है C H three, C H three हमारा ऊपर आ जाएगा। तो कहने का मतलब अगर आप वहाँ से वापस की तरफ आएंगे तो सहर्ष से आप फिशर भी बना सकते हैं। वैसे हमें हमारा जो कन्वर्जन हमें पढ़ना होता है फिशर से सहर्ष पढ़ना होता है, बट मैं इसको वापस करके भी बता दिया हूँ। वैसे ही आप इसे भी कर सकते हैं। अगर आपको ये दिया है स्टेगर्ड में, आ, तो स्टेगर्ड से आप बना लीजिए 180 डिग्री रोटेट करके आपको इसको इक्लिप्स्ड, इक्लिप्स्ड से वापस इसको वाई फाई में इस तरह से बनाएंगे। फिर इस तरह से बनाने के बाद आपको इक्लिप्स्ड बनाने के लिए दो इस तरह से बना बनाइए, इस तरह से बनाएंगे। इसके राइट साइड में ओ आर, लेफ्ट साइड में एच, राइट में ओ आर, लेफ्ट साइड में एच, नीचे साइड सी एच टू एच डाल देंगे। फिर यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री राइट में, ये लेफ्ट में, ये राइट में, ये लेफ्ट में, और C H O, C H O यहाँ पर आ जाएगा। तो कहने का मतलब आप फिशर से सहर्ष, सहर्ष से फिशर भी बना सकते हैं। अब देखते हैं हम फिशर से न्यूमैन कैसे बनाते हैं। तो अब देखते हैं कि फिशर से न्यूमैन कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने एग्जांपल यहाँ पे लिखा हुआ है। इसे पहले मैंने बताया था अभी कि ये हमारा होता है फर्स्ट कार्बन, ये होता है सेकंड कार्बन। इसमें भी वही करना है हमें। ये हमारा फर्स्ट कार्बन है तो ये होगा हमारा फर्स्ट कार्बन जो होता है हमारा फर्स्ट कार्बन, हम इसको फ्रंट कंसीडर करेंगे। फर्स्ट कार्बन जो होता है हमारा फ्रंट पर, और ये सेकंड वाला कार्बन जो होता है हमारा सेकंड कार्बन, ये होता है बैक साइड, बैक, ये सामने वो पीछे।
तो इसके लिए आप क्या करते हैं, फ्रंट, फ्रंट को हम दिखाने के लिए एक डॉट का इस्तेमाल करते हैं इस तरह का, और इससे हम तीन बाण इस तरह से ड्रॉ करते हैं। और बैक वाले को हम दिखाते हैं एक छोटे से स्फीयर से इस तरह से, और इसको भी हम इसी तरह से ड्रॉ करेंगे, तीन बाण इस तरह से। इससे पहले वाले में हम वाई शेप करते थे, इसमें इस तरह का करेंगे। आप उस तरह से भी करेंगे आएगा, लेकिन मैं इस तरह से बताता हूँ आपको। ये हमारा फर्स्ट कार्बन, ये होगा फ्रंट कार्बन, और ये जो गोला बना के दिखाएंगे हम उसे वो होगा हमारा सेकंड कार्बन, जिसे हम कहेंगे बैक साइड में बैक कार्बन है। तो अब इस पर देखिए, ये हमारा फर्स्ट कार्बन ये फ्रंट वाला है, इसके राइट साइड में ओ आर, लेफ्ट साइड में एच, तो इसका राइट इधर है ओ आर, लेफ्ट में एच, और नीचे की साइड ये वाला। अब ये नीचे की साइड है, हम इसको यहाँ पर लिखेंगे C H two O H, क्योंकि एक बार यहाँ पर ये बच रहा है और यहाँ पर ये इसे यहीं पर आएगा। अब देखिए इसमें ये सी एच थ्री राइट में और ये एच लेफ्ट में, देखिए ये सी एच थ्री राइट में और ये एच लेफ्ट में, और एक बांड बचेगा इधर C H O, C H O एक बांड आएगा ऊपर है तो ऊपर की साइड आएगा, और इसमें नीचे है फिर भी ऊपर की साइड आएगा। तो अब इसमें क्या करते हैं, ज़्यादा हो जाएगा हमारा। अब इस उसमें क्या था, हम इसमें डॉटर डॉटर करके जोड़ देते थे, लेकिन इसमें क्या है, इसको उठाकर इसके ऊपर बिठा देते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, इसमें एक बार तो इस तरह से आप जोड़ सकते हैं, लेकिन इसको दिखाने का जो हमारे पास तरीका है, इसको हम इस तरह से दिखाते हैं। ये हमारा फ्रंट कार्बन ये इस तरह से, और सेकंड वाला कार्बन हम इसी पर इस तरह से दिखाते हैं। तो फर्स्ट वाले कार्बन से सबसे पहले हम इसको इस तरह, ये वाला हमारा फर्स्ट कार्बन ये रहा, इस तरह से जो हमारा है दिखा देते हैं सी एच टू ओ एच, और राइट साइड में ओ आर, लेफ्ट में एच, बस। अब देखिए ये हमारा फर्स्ट का फर्स्ट वाले का काम पूरा हो गया। अब सेकंड वाले में देखते हैं, सेकंड वाले में क्या है। अब ये देखिए ये इस स्फीयर से लगा हुआ ये वाला बांड गया है, तो इससे हम अब स्फीयर से लगा हुआ बांड यहाँ पर बनाएंगे। इसको हमने इस तरह से उठाकर इसके ऊपर रख दिया है, तो ये वाला बांड जो है वो इसके पीछे रहेगा, और ये, ये कार्बन और ये वाला कार्बन, मतलब ये फ्रंट कार्बन, ये दोनों ये जो है वो बैक कार्बन है। अब ये दोनों में एक बांड होगा जो आपको नहीं दिखेगा, मतलब इसको उठाकर आप इसको इस साइड से रखेंगे तो ये इसके इसमें इन दोनों के बीच में एक बांड तो होगा, लेकिन आपको दिखेगा नहीं, वो ऐसा लगेगा कि वो इस तरह से है, क्योंकि हम ब्लैक बोर्ड पर तो इतनी आगे तक यहाँ पर बना नहीं सकते ना, बनाएंगे तो उसी पर ही जाएगा। तो हम इसको दिखाने के लिए जो, जो हमारा बैक वाला कार्बन है इसको हम स्फीयर से शुरू करते हैं। तो ये हमारा अभी तक पॉइंट वाले से गया था क्योंकि हमारा फ्रंट कार्बन था। अब हम जब इसका बनाएंगे तो ये हमारा स्फीयर वाले से जाएगा, तो यहाँ से ये सेकंड वाला कार्बन हमारा यहाँ से जाएगा, यहाँ से। अब दूसरा वाला हमारा जाएगा यहाँ से, तीसरा वाला आएगा हमारा यहाँ से। अब इस पर जो है वो आप बना दें, यहाँ पर सी एच ओ और यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर एच। तो ये वाला भी कंफर्मेशन होता है हमारा एक्लिप्स्ड। देखिए पहले जैसे कि ये वाला हमारा बैक कार्बन है, इस तरह से फिक्स है। अब जब ये वाला कार्बन आएगा तो इसके बीच में पहले ये बॉन्ड होगा, फिर उसके बाद ये इस तरह से, फिर ये इसके पीछे बिल्कुल इस तरह से होगा, ये बॉन्ड एक दूसरे के सामने होगा। ये कुछ इसका जो ये एक्चुअल में होता है वो इस तरह से होता है। ये वाला एक बॉन्ड इस तरह से बैक कार्बन पर होगा और ये इस बैक कार्बन से और ये फ्रंट वाला कार्बन अगर लें तो ये फ्रंट कार्बन से इन दोनों के बीच में एक बॉन्ड होगा इस तरह से, और ये वाला बॉन्ड इसके बिल्कुल पीछे की साइड होगा यहाँ पर इस तरह से, जिसको हम टू डी में समझते हैं इस तरह से। ये होता है हमारा एक्लिप्स कन्फर्मेशन, और इसको आप स्टेगर्ड बना सकते हैं 60 डिग्री रोटेट करके। इसके बारे में पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं हम थोड़ा बहुत, जब हम पढ़ रहे थे कंफर्मेशन ऑफ एथेन, पार्ट टू रहा होगा वीडियो का, Stereochemistry में पार्ट टू शायद। तो अगर आप इसको 60 डिग्री रोटेट करेंगे, यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक का बॉन्ड जो है इस फ्रंट वाले को अगर आप लें तो यहाँ से 120 है, 60 करेंगे तो इसके बीच हाफ आएगा। तो अब हम स्फीयर वाले को अगर रोटेट करें 60 डिग्री, चलिए मैं यहीं पर कर दूँ, जैसे कि ये वाला हमारा फिक्स होगा इस तरह से, और जो स्फीयर वाला है वो 60 डिग्री रोटेट होगा, यानी ये वाला जो उल्टा बना दी कलर हो, ये वाला हमारा फ्रंट कार्बन। चलिए अब ये वाला बॉन्ड जो है वो 60 डिग्री यहाँ पर था पहले, 60 डिग्री रोटेट होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। तो ये बॉन्ड कुछ इस तरह से आपको दिखने लगेंगे। तो सी एच ओ यहाँ पर और यहाँ पर सी एच थ्री और एच यहाँ पर और C H two O H, ये सब अपनी जगह पड़े रहेंगे, और ये ओ आर और इधर एच। ये होता है हमारा एक्लिप्स्ड और ये होता है स्टेगर्ड। तो इस तरह से हम फिशर को न्यूमैन में कन्वर्ट करते हैं। एक एग्जांपल से हम और समझते हैं। वैसे ही ये हमारा फर्स्ट कार्बन जिसे हम फ्रंट कहते हैं, फ्रंट को हम दिखाते हैं डॉट से इस तरह से, इसको हम इस तरह से बनाएंगे और बैक साइड वाले को हम दिखाएंगे एक गोले से, जिसे हम स्फीयर करके इस तरह से करते हैं, इसको इस तरह से दिखाएंगे। अब इसके राइट साइड में सी टू एच फाइव, लेफ्ट में ओ एच, इसका राइट तो यही है ना, ये इसे देखेंगे इधर राइट इधर लेफ्ट, इधर आएगा सी टू एच फाइव और लेफ्ट में ओ एच, अब इससे लगा हुआ एम ई, तो एम ई इसमें ऊपर की साइड आ जाएगा और इसमें अब सेकंड वाले में देखेंगे, ये वाला हमारा सेकंड कार्बन, ये वाला फर्स्ट कार्बन ना, सी टू एच फाइव राइट में, ओ एच लेफ्ट में, सी टू एच फाइव राइट में और ओ एच लेफ्ट में, और ऊपर की side M E, M E का मतलब होता है मेथाइल ना। तो अब इसको उठाकर आप इसके ऊपर रखेंगे तो कुछ इस तरह का हमें दिखेगा, जैसे हम वहाँ पर देख चुके हैं पहले। ये इस तरह से M E C two H five और इधर ओ एच, और बैक वाला जो कार्बन है हम इसको दिखाएंगे एक स्पीयर से, और ये इसके बिल्कुल पीछे ही होगा यहाँ पर, और दूसरा वाला यहाँ पर, और तीसरा वाला, तीसरा वाला आएगा यहाँ पर। और ये वाला जो बांड है हम इसको यहाँ पर ना दिखा सकते हैं, नहीं दिखा सकते हैं, इसको हम दिखाएंगे इस साइड, क्योंकि ये वाला बांड इसके राइट साइड में है, ये वाला इसके भी राइट साइड में। जब इसको आप पूरा रोटेट करके देखेंगे तो इसको पहले ये वा-, इसमें देखिए पहले ये वाला बांड मिल रहा है, फिर उसके बाद पिछले कार्बन का, इस, तब इसमें पहले फ्रंट कार्बन का, फिर उसके बाद पिछले कार्बन का, इसमें पहले फ्रंट कार्बन का फिर पिछले कार्बन का मिलना चाहिए, तब ये होगा हमारा सही, ठीक है। तो इसमें भी इस तरह से होगा। अब इसमें बनाएंगे हम एम ई इधर हमारा, और इधर होगा सी टू एच फाइव, और इधर होगा सी एच टू ओ एच। अब इसको सिक्सटी डिग्री अगर आप रोटेट करेंगे तो हमारा इक्लिप्स से बन जाएगा स्टेगर्ड, ये सी टू एच फाइव ये हो जाएगा ओ एच। और ये बैक वाले कार्बन के लिए हम बनाएंगे एक, एक स्फीयर, और सिक्सटी डिग्री रोटेट इसके बीच में आएगा, यहाँ पर तीन बॉन्ड इस तरह से बना सकते हैं। फिर उसके बाद ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव होकर आएगा, और ये वाला इधर आ जाएगा, और ये वाला इधर चला जाएगा। तो ये एम ई इधर, सी टू एच फाइव इधर, और इधर सी एच टू ओ एच। इसे हम कहते हैं इक्लिप्स्ड और इसे हम कहते हैं स्टेगर्ड। तो ये हो गया हमारा कन्वर्जन फिशर से न्यूमन, न्यू-, फिशर से हम न्यूमन कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। हाँ, तो अब आप उल्टा भी आ सकते हैं ना, वापस भी आ सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह से अगर न्यूमन प्रोजेक्शन दिया हो, अगर स्टेगर्ड में दिया हो, सबसे पहले आप इसको इक्लिप्स्ड बना लें। कैसे, इसको वापस से सिक्सटी डिग्री, यहाँ पे ये सिक्सटी डिग्री रोटेशन हो रहा है, ठीक है, सिक्सटी डिग्री रोटेशन।
तो इसको वापस से 60 डिग्री रोटेट करेंगे तो ये वाला बॉन्ड वापस से यहाँ पर आ जाएगा, बन जाएगा इक्लिप्स्ड। तो इक्लिप्स्ड से आप इसको फ्रंट कार्बन को बैक कार्बन को अलग कर लें, इस तरह से हमारा ये फ्रंट वाला को इधर बना लें और बैक वाले को हम इस साइड से बना लें, इसको इस साइड से बना लें। अब इसको फिशर बनाने के लिए, फिशर हमारा कैसे होता है, दो बॉन्ड हमें ऐसे ऐसे बना देना है। अब इसके राइट साइड में ओ आर है, ये फर्स्ट कार्बन है तो फर्स्ट कार्बन हमारा ये वाला होता है, राइट साइड में ओ आर बना देंगे हम, लेफ्ट साइड में एच है, लेफ्ट साइड में एच और एक बांड से और लगा हुआ सी एच टू ओ एच है, तो हम C H two O H यहाँ पर हमारा हमारा आएगा। और ये सेकंड वाला कार्बन राइट साइड में सी एच थ्री, लेफ्ट में एच और एक बॉन्ड और बचा उस पर है सी एच ओ। अब आप इसको इसको मिलाएंगे तो दोनों सेम है। तो इस तरह से आप न्यूमैन से फिशर पे भी फिशर भी बना सकते हैं। तो आज की तो आज की इसकी वीडियो तो आज की इस वीडियो में आपके लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।